Friends, Welcome to Astro Today Academy आज के वीडियो में हम गुरुवार के दिन पैदा हुए लोगों के स्वभाव से जुड़ी कुछ इंट्रस्टिंग बातों के बारे में जानेंगे तो यदि आपका या आपके किसी लवड़वान का जनम Thursday यानि गुरुवार के दिन हुआ है तो वीडियो को एक बार जरूर देखें और यदि आगे भी ऐसी इंट्रस्टिंग वीडियो को देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले गुरुवार के दिन जनमे लोगों की personality की बात करें तो ये लोग सामान्यत है कोरे रंग के और दिखने में आकरशक होते हैं इनकी height अच्छी होती है और आँखें बहुत सुंदर होती है नेचर की बात करें तो गुरुवार के दिन जनमे लोगों पर देवगुरु ब्रहसपती का विशेश प्रभाव देखा जा सकता है इस दिन जनमे लोगों का व्यक्तित्व बहुत प्रभावशाली होता है इनके स्वभाव में धैर्य और सहनशीलता देखी जा सकती है ये लोग मिलनसार और हस्मक स्वभाव के होते हैं जिसके कारण हर कोई इनके साथ रहना पसंद करता है जिसके कारण इनके मित्र बहुत जल्दी बन जाते हैं ये लोग हसी मजा करने वाले और स्वभाव से चंचल होते हैं ये लोग life को enjoy करने वाले और उटसाह से जीने वाले होते हैं। इस दिन जन में ज्यादातर लोग समय की गदर करने वाले और हर कारे को उचित समय पर करने वाले होते हैं। इस दिन जन में लोग अपनी जिम्मेदारियों को बखू भी निभाने वाले और अपने परिवार के प्रती भी बहुत अच्छे साबित होते हैं। इस दिन पैदा हुए लोगों में किसी भी प्रकार की मुश्किल कठिनाईयों का सामना करने की खासियत देखी जा सकती है। ये लोग अपने साहस और समझदारी से हर मुश्किल परिस्थिती को सुलजाने में सक्षम होते हैं। इस दिन जन में ज्यादा तर लोग महत्व कांक्षी और अनुशासन प्रिय होते हैं। इनकी नेत्रित्व करने की शम्ता कमाल की होती है। कई बार ज्यादा डिस्सिप्लेंट व्यभार के कारण लोग इनके अगेंस्ट भी हो जाते हैं। ये लोग emotional और साफ दिल के होते हैं और सपश्टवादी होते हैं। जो कहना चाहते हैं बिना किसी की परवा किये मो पर बोल देते हैं। गुरुवार के दिन जन में लोगों की आर्थिक स्थिती अच्छी होती है। ये लोग अपनी महनत और डेडिकेशन के दम पर जीवन में एक अच्छा मुकाम हासिल करते हैं गुरुवार के दिन जन में ज्यादा तर लोग धरम करम में आस्था रखने वाले होते हैं और अपनी इसी निचर के कारण कभी किसी का बुरा नहीं सोचते और ना ही किसी को धोखा देते हैं ये लोग भोले भाले और इनोसेंट सौभाव के कारण कई बार दूसरों की बातों में आ जाते हैं जो इनके लिए नुकसान का कारण बनता है गुरुवार के दिन जन में ज्यादा तर लोग सकारात्मक्ता से जीवन जीने में विश्वाश रखते हैं और इनकी धरम करम में भी रूची होती है इन्हें नई नई जगों पर जाना, घूमना और नई नई चीजे सीखना बहुत अच्छा लगता है गुरुवार के दिन जन में लोग बुद्धिमान और ज्यानमान होते हैं करियर की बात करें तो ये लोग बिजनस व्यपार में जल्दी सफलता प्राप कर लेते हैं इस दिन जन में लोग अच्छे टीचर, लॉयर, राइटर या एस्ट्रोलजर बन सकते हैं ये लोग अच्छे सलहकार भी बन सकते हैं ये लोग अच्छे गायक या संगीत अग्य हो सकते हैं ये लोग आईटी सेक्टर, मैनेजमेंट से जुड़े कारिय, ह्यूमन रिसोर्स और खेलकुद में भी अच्छा काम कर सकते हैं गुरुवार के दिन जन्में लोगों की हेल्थ की बात करें तो इस दिन जन्में लोगों को आँखों और दातों से संबंधित परेशानिया, नीन ना आने की समस्या हो सकती है ये लोग शारिरिक तोर पर थोड़े कमजोर और आलसी देखे जाते हैं इन्हें इन्डाइजेशन और पेट से संबंधित हेल्थ इशू भी परेशान कर सकते हैं इस दिन जन्में लोगों को बलड से जुड़ी समस्याएं, कील मुहा से या स्किन से जुड़ी समस्याएं होने की संभावना भी रहती है गुरुवार के दिन जन्में लोगों की कमियों की बात करें तो इस दिन जन्में लोग अपनी ज्यादा सोचने की आदत के कारण कई बार mental stress का शिकार हो जाते हैं कई बार जल्दबाजी में निर्णे लेने के कारण ये लोग परिशानी में पड़ जाते हैं और गलट निर्णे लेने के कारण बाद में पच्टाना पड़ता है इसलिए हो सके तो गुरुवार के दिन जन्में लोग धैरे से काम ले और जल्दबाजी में निर्णे लेने से बचें आपके लिए अच्छा रहेगा गुरुवार के दिन जन्में लोगों के लखी नंबर की बात करें तो इनका लखी नंबर है 3 इनके लखी कलर की बात करें तो लखी कलर है येलो इनके लखी डे की बात करें तो लखी डे है Tuesday and Thursday गुरुवार के दिन जन्में लोगों के लिए उपायों की बात करें तो इन्हें अपने जीवन में सकारात्मक्ता को बढ़ाने के लिए येलो कलर का इस्तिमाल ज्यादा से ज्यादा करना चाहिए हो सके तो डेली केसर का तिलक लगाएं और गुरुवार के दिन येलो कपड़े ही पहने आपके लिए बहुत शुक्कारी रहेगा तो फ्रेंस ये थी जानकारी जो जुड़ी थी थरस्डे के दिन जनमे लोगों के व्यक्तित्व से अगर जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिनकुल न भूलें कल मिलते हैं एक और इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ थेंक यू फॉर वाचिंग